नमस्कार आदाब सस्रियकाल मैहा सर्बजीत सिंग हाजिर हाँ प्रोग्रम लेके किताबां दे पन्ने आज तुसी सुनोंगे नावल कार नानक सिंग दा लिख्या होया नावल पुवित्तर पापी दा चौथा पाग रावल पिंडी दे राजा बाजार विच सरदार अतर सिंग दी कडियां दी दुकान है पर चून तों छुट थोकमाल वी सारी पिंडी विच केवल उस पास हो मिलदा है वेस्ट एंड वाच थे होर कईयां कंपणियां दा ओ एजेंट है होर देवी देवतियां वांग लश्मी देवी वी उससे उत्ते निहाल हुंदी है जेडा तान मान नाल इस दी पूजा करे अतर सिंग वी इस देवी दे अन्यन पुजारियां विच्चो है उस पास ज्यों जो दौलत वद दी जन्दी है त्यों त्यों इस दी प्राप्ति लई ओ होर अधीर होंदा जा रहा है कोई वी पैसा जेडा उस दी जेब विच्चो निकलदा है मान नो उस दे दिलनू चीर के निकलदा है उसने अपनी जिंदगी विच दो ही थामा वेखियां सान दिने हट जाटी ते रती कार इन अदूह तों छोट किसे होर था नाल उस दा कोई वास्ता नहीं सी उसनू कदी किसे ने गुर्दवारे जां किसे जलसे लेक्चर वेच जान देया नहीं वेखिया इस दा एक नहीं दो कारण सन एक ता कमकार दे हथों उसनू वेली नहीं सी मिल दी पड़ी मुसीबत अठोनी पहिंदी सी। तोरके जानों तां ओ ओंजी ही आत्तुर सी। ते टांगे वाला कोई उसनु ले जाननु त्यार नहीं सी। जे कोई लालची कोचवान मन्वी लेंदा। तां सालम टांगे दा किराया पूरे अठ आन्ने मंगदा। ते ए सौधा अतर सेंग लई मेंगे तों छोट ना काबिले बरदाश्त वी सी। रुजाना ते ली जानते ते ली आउन। गोया पांगदे पाड़े एक रुपया रोज वरबाद करना। पूरे ती रुपय महीन ने ते 360 रुपय सलाना। ते अखीर इस अलाचारी दा उसने इलाज लब ही ल दुकान दे उत्ते एक चुबारे वेचे टबर नू लिया रख्या। पामे पाड़िया चड़न दी तकलीफ तों होनवी ओ कई वर छिथा हो पेंदा। क्यूंके रुजानना एक वारी चड़ना ते उत्तरना पेंदा सी। ते मुसीबत एक पाड़िया इतनिया सौडिया सन के कई वारी उस दे मोड़िया नू रगड़ा आजन दिया। पर आखर गुजाराता करना इसी इस तों बिना होट चारा ही की सी। जान पशान वाले कई अतर सेंग नू सला देंदे। सरदार जी तो आनू गुरू ने इतने पागलाए ने पांज दासा हिजार रुपया खर सरमाया फोग सुटना, दस हजार दा व्याज पता जे की बन दा? सौ रुपया मीना, बारां सौ रुपया साल दे। हिसाब लाओ, दसाविया साला वेचे ए रकम कित्थे दी कित्थे जा पुंचेगी। फिर आज कल दे जमाने वेचे जद के आदमी मारें पैसा नी लब दा मकान उते इतना रुपया पुटना किदर दी अकल मंदिया। पन्ना लाल इसे दी दुखान ते नौकर है। पामे मालक ने उसनों हिसाब किताब लई रख्या सी, पर उसनों करने पैंदे हन कई तंदे। मुनशी गिरी, करदा सौधा पता लेउना, ते होर कई फुटकल काम पन्ना लाल नौ इस दुखान ते काम करदयां पांज वरे हो गया हन। उसनों 40 रुपय मही नेते रख्या गया सी, पर पिशलेरियां गर्मियां विच मालक ने मंद वाड़ा कह के उस दे पांज रुपय कटा देते सान। इस दा मतलब ए नहीं के मालक नौ अपने नौकर न पन्ना लाल एकतों वधीग वारी कोशिश कर चुका है के कड़ी साजी दा थोड़ा बहुता काम से खलवे पर नजर दी कमजोरी ने उसनों सफल नहीं हों देता। जाद मालक वेख दा के उस दी प्रेरना दा पन्ना लाल उते कोई असर नहीं हो है तां उसनों बड़ी पन्ना लाल ने पावे हर वारी आपनी बेवसी दसंदी कोशिश की ती पर अतर सिंग ने इस दा एहो मतलब कड़्या एबाने बाजी है सिर्फ ममूली सा अवकताब रखन बदले हर मीने इतनी रकम देनी मेरी समर्था तो बार्या कड़ी साजी सिखन लई अतर सिंग दा उस उसनु उमीद सी के जे पन्ना लाल थोड़ी बहुती कड़ियां दी मुरम्मत कर सके ता ना केबल उस दी तनखा सैज्जे ही इस विच्चो निकल सकेगी बालके कोज वदीक ही मुरम्मत दा काम बथेरा आउन दी उसनु उमीद सी पर सिर्फ उमीद उत्ते ही उचे चा साज रखना जड़ा कटो काट पंजार बैदा जरूर लवेगा अतर सिंग मुनासब नहीं सी समझदा उस दा मनशा सी क्यों ना इको आदमी दोंए काम करे कलर की वी ते कड़ी साजी वी पर जद उसने वेख्या के पन्ना लाल पासों कड़ी साजी दी कोई उमीद नहीं ता ओ किसे होर आदमी दी पाल वेच दिमाग लड़ाओन लगा अंदर खान ने उसने कोई एहो जया आदमी लबबन दी कोशिश जारी रखी पर जदती कुसनों इस वेच काम्या भी नहीं हो सकी सिर्फ कलर की बदले पैंती रुपए देने उसले दिनों दिन असाय हुन दे जा ओ एवी जानदा सी के जे पन्ना लालनों हटा दिता गया ता उस दा काम चल नहीं सकना क्योंके ओ आप बहुता पड़या ना होन करके हिसाब किताब ते बारलियां फर्मा नाल चिठी पतर दा काम नहीं सी कर सकदा सो इस से दो चिठी वेच उसने काफी समा बिता देता ना उसनों कोई चाज़दा आदमी लबा ना पन्ना लालनों जवाब दे सकया वो समझदा सी के पन्ना लाल दी तनखा उसनों एक तरह नाल मुफत वेच ही देनी पह रही है उदर सारी रात पन्ना लाल ने अखां वेच बिताई इस रात वांग उस दी जिन्दगी वी हनेरी ते हर पासें डुराउनी सी चिठी दा एक एक वाक जिमें उसली मौत दा वखो वखरा परशामा सी उसनू आपना दिल काटदा काटदा मलूम होंदा सी पासे पर्तदा होया ओ नालो नाल उस चिठी दियां सतराणू दिल विच दोहराई जान्दा सी साड़ा लड़का हाले व्या कराउनली रजा मांद नहीं जे तो आनू बहुती जल्दी है ता लड़की दा साक होर किते कर देओ वो सोचदा जे पला लड़का हाले व्या नहीं कराना चाउन्दा ता ए ममूली गाल सी साड़ी कुडी केड़ी बुड़ वरेस हो गई है असी होर वरा दो वरे उडीक सक दे सां पर उन्ना दा ए लिखना के तो आनू जल्दी है ता इस दा मतलब ता साफ है के साक लैनो इनकारी हैन की इसलई के मैं हुन उन्ना दी बराबरी दा नहीं रहा जे मैं पहली हाल तो विच हुन दा ता की उ इस तरह दा खत लिख दे फिर हुन की कीता जावे जियों ही लोकानू पता लगेगा के मेरी लड़की दा साक छोट गया है के ते खलोन जोगा जह किसे दे सामने मूँ देन जोगा नहीं रहांगा उदर करजे दी पांड दिनो दिन पारी हुन दी जा रही है रब ना करे जे माया नू किसे तरह पता लग जावे के असी टाई तिन हजार दे करजाई हा ता उस दा की हाल होवेगा फिर एकतों बाद दुजी लड़की त्यार खड़ी है दों वर्यानों सिर्ते चड़ जाएगी आकर की बनेगा किस तरह बेड़ा बनने लगेगा वड़े वेले जद पन्ना लाल उठया ता उसनु जापदा सी जिमें उस विच मंजेतों उठन जोगा सा सत बाकी नई उसले सारी दुनिया निरा हा नेरा ही हा नेरा सी अखा बंद करदा तामी हा नेरा खोलदा तामी हा नेरा करदियां कंदां जिमें मूँ पाड उसनु निगलन लई उल्डर दियां आ रही हैं सन एकवारी तां उसनु ख्याल आया क्यों न करबार चड़ के किसे पासे निकल जावा ना ओवेगा बांस ते ना वज़ेगी बांसरी पर जियों ही चौन ननियां जिन्दां ते मसूम साथन दा ख्याल आउंदा उसनु आपने आप तो नफरत होन लाग पेंदी की इना जियांनु मैं इसे लिए दुनिया वेच ले आनदा सी की माया नु उसदे माप्याने इसे लिए मेरे लड़ लाया सी नई नई ये जुल्म है पाप है विश्वासकात है फिर फिर की करा इस वेले हाथ विच मसाले दी कंगी फड़ी आपने केसा विच फेर दी होई वीना उस दे सामने आके बोली पापाजी तुसा उठना नहीं आज बेखो ते सही बार केडियां तु पांचडियां याने पन्ना लाल ने अरमान परी नजर नाल कुदरत दे इस मसूम जए खिडोने वल तक या ते फिर सोचन लगा के हाचंगा अंदा जे मैं क्यामत तक ना ओठदा ते उँ ओठ के कोठे ते चला गया इदर वीना नू उस चिठी दा ख्याला आगया ओ एक वार सैमी होई हिर नीवांग इदर उधर तक की ते चाटपाट उस दा गोरा सुब का हाथ कामबदा कामबदा टंगे होए कोट दी जेब तक अपड़या चिठी कड़न तोड़ी उसने होर एक दो वारी बुहे वाले चाक्या ते फिर काली-काली चिठी दियां सतना ते नजर फेरन लगई पढ़दें पढ़दें उस दा रंग फख हो गया उस दियां चमक दियां अखां एक वारी लम्यां चिमनियां दी छाहेट फरकियां ते फिर टेक गईयां उसने छेती नाल काड़नों मुड कोट दी जेब विच पा देता ते कमरें बार निकल गई मुँ हाथ तो के जद पन्ना लाल कामते जान लई त्यार होया ता माया ने उसनों रोक के पुछया फिर की सोचया जे पन्ना लाल ने उत्तर विच कुझ कहन लई जुबान खोलनी चाही पर कोशिश करनते वी ओ ना बोल सकया प्रशन ही ये हो जा सी जिस दा उस कोल उत्तर ही नहीं सी पती नुँ चुप वेख के माया काबर गई कबराई होई ता उ रात दी ही सी पर पन्ना लाल दी इस बे उत्तर तकनी ने जिमें माया दी रू नुँ एक पारी पत्थर हेठ दे के चित्थ सुटया ए जान दी होई वी के उस दे प्रशन दा उत्तर ना पन्ना लाल कोल है ना ही इस दुनिया दे तखते उत्ते किसे होर कोल उसने अपने प्रशन नु दोहरां दे होया पुछया इस तरह टिक गिटा है ते कुछ नहीं बनना कोई ना कोई रा कड़ नहीं पवेगा माया दे ए वाक कुछ इस तरह दे द्रिड सन जिमें ओ आप किसे नतीजे ते पहुँच गई होवे माया की दसां पन्ना लाल पासों इस तों वद ना बोल लिया गया तुसी मेरी सलाह ए एयों करो हो माया ने बड़े ठरम में वेच कहना शुरू कीता जेडा जरा मासा गयाना मेरे कुल है है इसनू वेच देओ तेन चारसो ते वट्ट्याई जावेगा ते बाकी कुछ सरदार नू आख वेखो जे दो चारसो दी मदद कर देवे ओ जाने असी आउख करके वियां वेच गुशारा कर ला मांगे पंदरा रुपईय मी न तन खाचों कटाई जाना जे एना कु हो जावे फेर खोरे रुड जाने मानी जान सूलते उन्नानू एसे गाल्दा उठदावे न पईये पुखे हो गयने खबरे दाजवेच कोज देन गे के ना उप्रोकत वाक उसे माया दे सान जड़ी राती कैंदी पई सी मुण्डेयां दा काले एकदर बद्दा सौधार खुले पर इस वेले ओ उन्ना ही कुडमानू किसे तरा वर्चान लई सब कुझ कर गुजरन नू त्यार सी पन्ना लाल नू माया दी ए तजवीज कुझ कुझ जच गई उसनू अपने निरास जीवन वेच आसदा निका जया टिम कना दिसया ते बोले या जे फेरवीना मनने ताँ क्यों नहीं मननगे माया ने पूरे दाईय वेच केहा मैं जाके मन आलवांगी तुसी कुझ करो ते सही ते जे सरदार ने सुका जवाब दे देता पन्ना लाल ने टेंदे दिलचों केहा तुसी कोशिश ते करो पहला इननना पादेंदे ओ हर गलवेच जवाब गयों देवेगा पंजवरे नौकरी कीती है कदी एक पैसे दी खनामी नहीं ओई साड़े को लो जिसनाल दो कडियां रलके राप ये ओवी राप आलदाए फिर तियां ते आणियां सारे आदियां सांजियां उन्दियांने जरा मिननत खुशामत कर देनी केड़ी गल जे तो अड़े आखे नाम अननेगा ता मैं आप सरदार नी दे कर चली जावांगी पंणाल आल दे देलर नू कुझ तीरज होया ते कुझ होंसलावी उस दे कदमा विच्च जरा कुछ रुवाननी आ गई सारे रा ओ इनना ही गोतियां विच्च डोबदा तरदा तुर्या गया कदी ता उसनू ख्याल होंदा सरदार होरी जरूर मेरी मदद करनगे जदो मैं अननू अपनी हाल तदसांगा ओ आप भी बाल बच्चे वाले ने जरूर मेरे दोखनू मैसूस करनगे पर कदी फेर उस दे ख्यालांदा रुख दुजे पासे पलट जानदा जिस कंजूस दी कौड़ी कौड़ी विच जान है रोज दास केंटे खड़े पैरिंग काम करवानते वी जिसनू पैंती रुपए पारू जाप देने कदों लगा है मैंनू सैकडे रुपए ये कड़ के देन इससे तना कदे टौंदा कदे उसार दा पन्ना लाल दुकान निडे जाप जा उस दा देल जोर जोर दी तड़कर्या सी जिनने कदम ओ पुट दा उन्नी भारी जिमें तबले दे ताल नाल नाच दे पैर उठदे हन उस दा देल कई जन्दा जे उसने ना कर देती दुकान आ गई सरदार अतर सिंग अपने गाउ दोम तकी ये नाल टासना लाई बैठा सी ते उस तों जरा हट में था वड़े शोर केस दे लागे एक माडवा जया सोने नक्षा नैना वाला दिया बाईया वर्याँ दा गबरू गोडे देलनाल लाई पैरा पार बैठा सी जिस दे कपडे मैले कुछ आले ते सरीर रूलया खुलया सी कल दिया कोजे चिठिया दे उत्तर देन वाले सन डेडे पन्नालाल मुका नहीं सी सक्या उप्रों सरदार नीदा सुने आ आगया सी के उस दी मुन्नी नू खसरा निकले आओया है जिसनू डाक्टर पास ले जाना है जिस करके पन्नालाल नू कामनू अदूरा ही छड़ना प्यासी सरदार हो रानू सत स्री अकाल बलानतों बाद पन्नालाल दुकान दे पिछले हिस्से विच जित्थे उस दी मेज सी जान लगा तां जो कल वालियां चिठियां पहली डाक विच पेज सके के सरदार हो रान आवाज दिती उसनू अपने लगे बिठाल के अतरसेंग ने क्या अज दी तरीक तक तरीक इनी तनखा बन दिया हिसाब कर के दस खां जरा इस अजीब प्रशन नू सुनके पन्नालाल हकाब का रह गया इस दा मतलब पुच्छन लई उस जबान नू हरकत देन ही लगा सी के इस तो पहला ही सरदार हो रही बोले मै तेनू कई वर कह नहीं सा चुका के तू कड़ी साजी दा थोड़ा बदा काम जरूर सेखल है जै सेखल हैं दे हो ता आज मैनो क्यों हो और आदमी दा इंतजाम करना पहिंदा ए आदमी कड़ी साजी भी जान दा ही ते तलीम भी इस दी बीए ता क्या और तुयों इनसाफ नाल दस बीए पास के दसवी फेल फिर कड़ी सा जीदा काम चूंगे वेचे और तनगाद बदा ही की फैसला हो या पंजी रुपए मेरा ख्याल है तू बुरा नी मननेगा नाले बुरा मननन वाली ये सेखली गाली केडी है सरदार हो रहा उस दूसरे नौजवान वाल ताकदयां क्या है ये नू कामदा चार्ज दे ते नाल अपनी तनखादा हिसाब भी वेखला है पिछले मी निशायत तूं को जो पेशगी भी लई सी पन्ना लाल दियां अखां विच्चों हरकत ते जोतना जिमें उड़ गई उसनु जापया जिमें दुकान दी च्छत उस उत्याडगी होवे उसने सिर्फ फेर के एकवारी गबरु वल तक या ते फेर आपने मालकवाल कोज बोलन लई ना गले वेच तरावट बाकी सी ते ना ही जबान वेच लचक ओ एकवारी उठन लगा फिर बैठ गया शायद उस दे सिर्फ नू चकर आ रहे सन कोल बैठा नौजवान बड़ी खोज परी नजर नाल पन्ना लाल दी हालत नू तक रहा सी अखीर मेज दे आमो सामने दो कुर्सियां ते दो में बैठ गय पन्ना लाल नू रिजिस्टर दे अखर फैल दे फैल दे विखाई दे सन ते कदी यों मलूम हुंदा जिमें एक सतर विच्चों दूजी सतर उठके वड़ी हुंदी हवा विच कुल दी जा रही है वो जितना इस मेज अगों उठ जान लई उतावला हो रहा सी उन्नी ही टेल पेंदी जान दी सी उसनू डर पास रहा सी मते एथों उठंतों पहला ही उस दे देल दी तड़कन बंध हो जावे वो कड़ी मुडी अखा माल माल के उन्ना अगे आ रही तोंदनू हटान दी कोशिश करदा पर अखर फेर भी उसनू तुंदले ही देश देसान जिन्निया रकमा उसने नमे कलरकनू समझाईया उन्ना विच्चों बौतिया गल्त मल्त सान इन्ना नू दूजी तीजी वारी उसनू ठीक करना पैंदा चार्ज देनतों बाद पन्ना लाल ने आपनी तनखाद चोकदी कीती सारा कट कटा के उसनू छबी रुपए मिले जिन्ना नू बे दिली नाल जेब विच सुटके वो जिद्रों आया सी उदर बिना एक अखर मुहों बोलने वापस मुड़ गया केवल इशारे नाल मालक नू परनाम करके पर जियों ही वो करदे नेडे पहुंचया उस दे पैरानू जिमे किसे चीजने बन लया वो उन्ना ही कदमाते रुक गया काफी चिर खड़ी रैंतों बाद ओ पिशां परते ओ शेरों बार सड़को सड़क तुर्या जा रहा सी पता नहीं किद्दर तुसी सुन रहे सी नावलकार नानक सिंग दा नावल पुवित्तर पापी दा चौथा पाग अज ए नाही रब राखा